Hi friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ। ये धनतेरस का दिन था, सुबह का टाइम था और पूरे घर के जो झाड़ू वगैरह मैं कर चुकी थी और अब जो वक्त आता था कि नए कुशन कवर और नए सोफ़ा बैक वगैरह जो है मुझे लगाने थे। तो आप लोगों के साथ मैंने शॉपिंग में शेयर किया था, दो तरीके के मैंने कुशन कवर क्या सोफ़ा बैक वगैरह ख़रीदे थे। तो उनमें से मैंने रेड वाले को चूज़ किया, थोड़ा सा कलरफुल मुझे बनाना था, राजस्थानी टच देना था। आप लोगों ने देखा होगा कि दीवार का डेकोरेशन भी मैंने कुछ ऐसा ही किया था। एंट्रेंस का भी मैं कर चुकी थी थोड़ा बहुत, RANGOLI भी जो है आज के दिन पे मुझे बना देनी थी इस रूम के गेट के आगे, तो ये मैंने कट करके लगाए। मुझे ज़्यादातर ना नेट वाले पसंद आते हैं और वाइट ही पसंद आते हैं, तो हर साल मैं वाइट लेती हूँ, बट इस बार मैंने रेड लिया था और एक क्रीम लिया था जो कि दूसरे कपड़े में था, बट मैंने ये लगाए थे। देखते हैं कैसा लगता है, क्योंकि कुशन कवर मैंने कुछ इस टाइप के लिए थे। तो बस ये लगाए, फिर आगे के काम भी करने थे। तो सुबह 5 बजे वाला रूटीन मेरा हो गया था। हस्बैंड का टिफ़िन वगैरह बना के मैंने दे दिया था, मतलब कि वो टिफ़िन में पोहा लेके गए थे क्योंकि आके उन्होंने खाना था, खाना हमारे साथ ही। तो टेबल मैट मुझे येलो नहीं मिला था, तो जो एक बार मैं अपने कफ्तान के लिए लेके आई थी कपड़ा, मैंने एक बार फिर इसमें वही बिछा दिया येलो जो मैं लेके आई थी। एक दो दिन में ये उठा देंगे, फिर कफ्तान भी बना सकते हैं इसका, क्योंकि ये गंदा तो होता नहीं, इस टेबल पे कुछ काम ऐसा कुछ खास आता नहीं है। तो ये मैंने इस रूम का कंप्लीट किया। कॉर्नर में पहले ही डेकोरेट कर चुकी थी, दीवार जो है वो डेकोरेट कर चुकी थी। तो अब बेडरूम वाला बेडशीट भी मैंने चेंज कर दिया था, ये प्लेन वाला लगा दिया था। एक मैं लेके आई थी प्रिंट वाला और एक ये लेके आई थी, तो ये वाला मैंने लगाया और इसमें भी कुशन कवर मैं लगा दूँगी। मम्मी ने लिए थे शिप्रा के लिए भी, खुद के घर के लिए भी और मेरे लिए भी। तो ये मैंने रख रखे थे काफ़ी टाइम से कि दिवाली पे ही लगाऊंगी, तो ये मैंने लगा दिए थे कलरफुल वाले। बाकी इससे पहले के दिन पे मैं कर चुकी थी इलू के रूम पे जो सीढ़ी वगैरह जाती है उन सब का डेकोरेशन मैं कर चुकी थी। इलू का रूम का भी फाइनल टच मैं दे चुकी थी। तो यहाँ पे ये बेडशीट मैंने लगा दिया था। अब बस दोबारा से नहाई मैं और अब जा रही हूँ मंदिर ठाकुर जी को नहलाने के लिए।
तो ये ईलू को मैंने बिठा दिया है दियों को कलर करने के लिए। मेरे पास ज़रा भी टाइम नहीं है इस बार, मैं इतनी ज़्यादा बिज़ी हूँ। तो मैंने क्या किया है, इसको कलर दे दिए हैं फैब्रिक कलर, और ये दिए दे दिए 5 5 5 5 करके 5 कलर के एक बार कलर कर देगी। उतने में मैं खाना बना लूँगी और खाना जब मेरा बन जाएगा उतने में कलर होके सूख जाएंगे, तो डेकोरेट फिर मैं कर दूँगी। तो चलो ये स्टार्ट कर रही है। पानी मत लगा, मैंने भिगो के ही सुखाए हुए हैं, इनमें नमी है, डायरेक्ट कलर कर दे ताकि ये जल्दी से सूख जाए। मतलब कि ईलो तो क्या चीज़ है यार, चीज़ बड़ी है मस्त मस्त। अरे अभी भी नहीं बना रही क्या?
स्टार्ट है।
तू चीज़ बड़ी है।
अरे यार मेरा वो लहंगा तो साफ कर दो, लहंगा तो साफ कर दो।
मैं बनाने जा रही हूँ रंगोली, ये स्टैंड से सही।
तो RANGOLI बना के मैंने दिए को डेकोरेट करना स्टार्ट कर दिया था। ज़्यादा टाइम मेरे पास नहीं था तो मैंने मिरर्स जो है ना वो लगा दिए थे। तो बस ऐसे करके दिए जो हैं वो डेकोरेट हो जाएंगे। फिर बारी आती थी शाम की, धनतेरस के दिए जलाने की। तो हम लोग तैयार हो चुके थे, ये दिए भी तैयार हो चुके थे। तो बस मैंने नई साड़ी जो है ये डाली थी, ये मेरी सिस्टर ने दी थी अपने गृह प्रवेश में। तो बस दिए में बाती वाती लगाते हैं, फिर पूजा करूँगी और मैं और ईलू, क्योंकि ये तो आएंगे लेट, तो पूजा वूजा करके फिर दिए जो है जलाए थे। तो दिए जो है हम लोगों ने जला लिए थे। ईलू ने ये वाला सूट पहना था, नया वाला, जो कि मैंने इसका छोटा करवाया था वो वाला। फिर ये आए थे तब हम लोग थोड़ा सा निकल गए थे। सिटी जाने का तो हमारे पास टाइम नहीं था, तो हम थोड़ा सा महेश नगर के साइड निकल गए थे वहाँ की रोशनी देखने के लिए। सोचा था वहाँ पे कुछ हमारी शॉपिंग जो अधूरी रह गई है वो मिल जाएगी, क्योंकि इनके कपड़े नहीं आए थे, मेरा सूट नहीं आया था भैया दूज के लिए। तो वो रोशनी देखने का काम भी हो जाए और सूट का भी, लेकिन वो काम तो हमारा नहीं हो पाया। फिर खाना तो देखो मैंने बनाया नहीं था क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा थक चुकी थी, तो हमने सोचा था मार्केट जाएंगे तो वहीं पे कुछ खा लेंगे। तो वड़ा पाव खाया, टिकिया छोले खाए थे, दही वड़ा खाया, ऐसे करके और वापस बस आ गए थे, क्योंकि हमें शॉपिंग तो हमारी हुई नहीं थी, मिली ही नहीं हमें कुछ मिला ही ना। इनके जीन्स इनको मिली ना, शूज़ भी लेने थे इनको, और ना ही मेरा सूट आया था, ना ही मेरी कोई मोजड़ी और जो मुझे लेनी थी वो आया था। तो हमने सोचा था नेक्स्ट डे करेंगे। तो यहाँ पे यही वो दही बड़े और जो है वो खा रहे थे हम लोग, तो ये लोगों को खिला रहे थे महेश नगर। प्लस फिर हम इसी दिन मानसरोवर जाके आ गए थे दिवाली के दिन, वरना हम क्या करते हैं लेट नाइट मानसरोवर की रोशनी देख के आ जाते हैं। बट इस बार हमने फिर इसी दिन कर ली थी, महेश नगर की देख ली, फिर मानसरोवर के साइड भी चले गए थे। तो बहुत अच्छी रोशनी होती है महेश नगर में भी, सेम वैसी ही होती है। और मानसरोवर में भी जो ज्वेलर है ना वो तो उन्होंने इस बार बुर्ज खलीफा वगैरह बनाया था, तो वहाँ पे देखने चले गए थे हम मतलब रात को। और धनतेरस को क्या लें क्या नहीं ये समझ में ही नहीं आ रहा था, क्योंकि देखो बेड वगैरह जो बड़ी चीज़ें वो पहले ही मैं ले चुकी थी, तो मुझे बर्तन में मुझे समझ नहीं आ रहा था, बर्तन में मुझे परात की ज़रूरत थी, छोटी परात की। तो फिर मैंने क्या किया था, छोटी परात जो है ना वो ख़रीद ली थी धनतेरस वाले दिन पे, ज़्यादा फिर कुछ नहीं लिया क्योंकि समझ ही नहीं आता है, इतनी शॉपिंग 2 महीने से ही चलती जा रही थी, चलती जा रही थी, तो फिर इस दिन ये ले लिया। तो ये जो है मे बी जेके जे ज्वेलर हैं, तो ये कभी हवा महल बनाते हैं, कभी इस बार बुर्ज खलीफा का वो कर किया है इन्होंने। तो इस तरीके से फिर दिवाली के दिन हम वैसे तो देखने जाते हैं, लेकिन आज ही हमने कर लिया था क्योंकि नेक्स्ट डे हमें सिटी जानी थी। वैसे तो हम धनतेरस वाले दिन ना सिटी की रोशनी देखने जाते हैं, बट आज टाइम ही नहीं था, ये थोड़ा सा लेट आए थे इसलिए। तो दिवाली का भी थोड़ा थोड़ा शूट किया है व्लॉग, और उससे पहले वाले दिन का भी शूट किया है थोड़ा थोड़ा, तो वो 1-2 दिन में आ जाएगा। बस वही एडिटिंग का टाइम नहीं मिल पा रहा था। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में।